नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पर जिस तर मैं आपको बताऊंगी किस तरह एक लॉंग से प्रचंड वश्यकरन किया जाए जी हाँ, सिर्फ एक लॉंग और कोई सामगरी नहीं चाहिए सिर्फ एक लॉंग से किस तरह प्रचंड वश्यकरन कर सकते हैं, किस तरह किसी व्यक्ति को पूर्ट अपना बना सकते हैं एक लॉंग के माध्यम से तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आखिर करना क्या है हमें सिर्फ एक लॉंग लेनी है और इस एक लॉंग को हमें अपने मुह में दबा कर रखना है जी हाँ और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसे हम वश में करना चाहते हैं जब ये लॉंग आपने अपने मूँ में रख रखे हो तो आपको स्विक्ति का ध्यान करना है उसके बारे में सोचना है लेकिन इन सब की भी एक शर्थ होती है इस वशीकरण की भी एक शर्थ है अगर शर्थ को आप मानेंगे तभी ये वशीकरण साथक सिद्ध होगा और वो वशीकरण काम भी नहीं करेगा तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेगा कि इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी ना हो कि अगर जानकारी हो गई तो वशीकरण अपना असर नहीं दिखा पाएगा और आपको लगेगा कि ये तरीका गलत है बलकि ये तरीका सही है लेकिन आपका इसके बारे में चर्चा करना या किसी को जानकारी देना ये गलत है दुश को वशीकरन अपना सब तभी दिखा पाता है जब इसके बारे में किसी से जिक्र ना किया जाए इसके बारे में किसी से कोई बात ना की जाए किसी को बताया ना जाए कि हम ऐसा कोई वश्ची करन करना चाह रहे हैं या किसी व्यक्ति को अपने वश्च में करने की सोच रहे हैं अगर आप ऐसा बता देंगे और उसके बाद ये वश्ची करन करते हैं तो इस लिए कोई भी विधी अपनाने से पहले इस बात का खास तोर पर ध्यान रखेगा कि वशी करन करने से पहले खास कर ये विधी अपनाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको इसका जिक्र नहीं करना है किसी से, कोई बात नहीं करनी है बस अपने मन में ठान लिजे उस व्यक्ति का ध्यान कीजे और वशिकरण हो गया इतना सिंपल वशिकरण है कि आप किसी को भी कभी भी अपना बना सकते हैं जी हाँ, ये शक्ति शाली वशिकरण है सिर्फ एक लॉंग से प्रचंद वशिकरण है तो इस विधी को अपनाईए और एक लौंग के माध्यम से किसी व्यक्ति को अपना बनाईए, किसी को इस हद तक अपना बनाईए कि वो आपके दूर जाने के नाम से ही काप जाए वो ड़ जाए कि आप अगर उन्से दूर चले गए तो होगा क्या? वो अपनी जिन्दिगी कैसे जीएंगे? जी हाँ, इतना प्रचंड वशीकरण है ये तो इसे करने से पहले ही जरूर सोच लिजेगा कि आप उस व्यक्ति को वश्मे करना ही चाहते हैं तभी इस विधी का प्रयोग कीजेगा तभी इस वशीकरण को अपनाईगेगा कोई और समस्या है, कोई जानकारी चाहते हैं तो स्क्रिन पे जो नमबर दिखाया गया उस नमबर पे कॉल कीजे, बात कीजे आपकी है समस्या का समधान होगा आपको हब जानकारी दी जाएगी किसी और वशीकरण के बारे में या कोई ऐसी समस्या है जिसका समधान आपसे नहीं हो रहा है तो उस आपकी समस्या का समधान फोन पर किया जाएगा फोन कीजे, आपकी समस्या का समधान होगा और आपको एक खुशहाल जिन्दगी मिलेगी जी हाँ तो फिलाल दीजे इजाज़त फिर हाजर होंगे एक और नए तरीके के साथ कि किस तरह आप खुद को खुश रख सकते हैं जय माता दी दोस्ते